काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ट्वेल्थ के बाद कंफ्यूज रहते हैं कि कॉलेज में कौन सा कोर्स करें, उसके क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। ऑलवेज सब्जेक्ट और कोर्स को चूज़ करते टाइम स्टूडेंट्स थोड़ा सोचते हैं, सोच में पड़ जाते हैं कि कौन सा सब्जेक्ट चूज़ करें, कौन सा कोर्स करें। काफ़ी स्टूडेंट्स की रुचि कंप्यूटर फील्ड में रहती है तो उनके लिए ये बेस्ट कोर्स है। आज के टाइम में कंप्यूटर और इंटरनेट हमारी लाइफ के इम्पोर्टेंट पार्ट बन चुके हैं। लगभग हर सेक्टर में इंटरनेट और कंप्यूटर की मदद से काम किया जा रहा है। आजकल पूरा काम डिजिटल होने लगा है, सारे सेक्टर में ऑनलाइन काम होने लगे हैं। इंफॉर्मेशनल टेक्नोलॉजी की स्कोप बढ़ने से इस सेक्टर में एक्सपर्ट लोगों की भी काफ़ी डिमांड बढ़ती जा रही है। सो एक अच्छा ऑप्शन है इस फील्ड में अच्छा करियर बनाने का। हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे BCA के बारे में। सबसे पहले जानते हैं ये BCA क्या है। BCA का फुल फॉर्म क्या होता है? Bachelors in computer application. अब बात करते हैं BCA कौन कर सकता है। वे सभी स्टूडेंट्स जिनके ट्वेल्थ में कम से कम 50 मार्क्स आए हों। काफ़ी कॉलेजेस में एडमिशन एंट्रेंस एग्ज़ाम क्वालिफाई करने पर मिलता है। BCA करने का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि ये सिर्फ कॉमर्स स्टूडेंट नहीं कर सकता, मैथ्स या बायो स्टूडेंट भी BCA कर सकता है। BCA एक ऐसा कोर्स है जिसकी डिमांड आज के समय में हर फील्ड में है। अब बात करते हैं कि इसके ड्यूरेशन क्या है। BCA का कोर्स बेसिकली थ्री इयर्स का होता है। बहुत सारे कॉलेजेस में ये सेमेस्टर वाइज कराया जाता है। इट मीन्स सिक्स सेमेस्टर होते हैं जो छः छः मंथ में इसकी एग्ज़ाम होती है। और काफ़ी कॉलेजों में ये ईयरली होता है, मतलब साल में एक बार इसकी एग्ज़ाम होती है। देन अब बात करते हैं कि इसके सिलेबस की, कि BCA में क्या-क्या पढ़ाया जाता है। BCA में कंप्यूटर से रिलेटेड सारी स्टडी कराई जाती है, जिसकी हेल्प से आप एक अच्छे प्रोग्रामर, वेब डिज़ाइनर बन सकते हैं। BCA में C programming, computer fundamental, organisation behaviour, computer basic, C plus plus, software development, पूरी टेक्नोलॉजी को सिखाया जाता है। वेब डिज़ाइन और एक वेबसाइट कैसे बनाई जाती है ये बताया जाता है। देन अब बात करते हैं कि BCA करने के बाद क्या career opportunities हैं। BCA करने के बाद स्टूडेंट्स के पास बहुत सारे ऑप्शंस रहते हैं। वे चाहे तो अपना किसी तरह का ऑनलाइन बिजनेस या वेब डेवलपमेंट या सॉफ्टवेयर बनाने की कंपनी एस्टेब्लिश कर सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे जॉब के ऑप्शंस रहते हैं, लाइक सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कंपनी में डेवलपर की जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी मल्टीमीडिया कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, कंप्यूटर ऑपरेटर और सिस्टम ऑपरेटर की जांच के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, प्रोग्रामिंग असिस्टेंट की जॉब कर सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शंस हैं। BCA के बाद स्टूडेंट्स के पास बहुत सारे ऑप्शंस रहते हैं। आजकल कंप्यूटर ऑपरेटर की डिमांड सबसे ज़्यादा होने लगी है। देन अब बात करते हैं कि BCA की फ़ीस क्या है।
BCA की फ़ीस डिपेंड करती है कॉलेज पर कि आप किस कॉलेज में एडमिशन ले रहे हैं। इस कोर्स की फ़ीस तीस हज़ार से अस्सी हज़ार पर ईयर के हिसाब से हो सकती है। जैसे मैंने पहले ही कहा, ये कॉलेज पे डिपेंड करता है, कई कॉलेज पे इससे कम भी होती है। काफ़ी स्टूडेंट्स ये सोचते हैं कि BCA के बाद क्या करें। अगर वे कंप्यूटर फील्ड में अपना फ्यूचर और भी शानदार बनाना चाहते हैं तो वो BCA के बाद MCA कर सकते हैं। ये बेस्ट ऑप्शन है करियर बनाने के लिए। MCA का फुल फॉर्म होता है मास्टर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन। अगर आप BCA के बाद MCA करते हैं तो आपके पास और बेटर ऑप्शन मिल जाते हैं, like computer programmer, web designer, application designer, game designer, database administration, business analyst, information system manager, software programmer, software engineer, software consultant, programmer, computer support service specialist. आप एक बेटर करियर बना सकते हैं। देन आप बात करते हैं कि BCA करने के बाद सैलरी कितनी मिलेगी। काफ़ी स्टूडेंट सोचते हैं कि BCA हम कर तो लें, इसमें फ्यूचर है कि नहीं, हमको कितनी सैलरी मिलेगी। सब कोई फ्यूचर देखकर ही कोई भी कोर्स या ऑप्शन चूज़ करते हैं। चलिए जानते हैं। BCA करने के बाद शुरुआत में पंद्रह से बीस हज़ार रुपये तक सैलरी मिल जाती है। अगर आप अच्छी कंपनी में जॉब करते हो तो सैलरी पचास हज़ार से साठ हज़ार, फिफ्टी थाउजेंड से सिक्सटी थाउजेंड तक मिलती है। अगर आप MCA करते हैं, मतलब मास्टर्स की डिग्री के लिए पढ़ाई करते हैं, तो आप किसी भी मल्टीनेशनल कंपनी में नौकरी कर सकते हैं और आपकी सैलरी लाखों में मिल सकती है। सो, ये तो सब थे BCA से रिलेटेड फुल नॉलेज। इस वीडियो में हमने पूरी कोशिश की है कि BCA से रिलेटेड आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं। आई होप आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। इस वीडियो में मैंने कोशिश की है कि BCA से रिलेटेड पूरी नॉलेज आपको दी जाए, लाइक क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए BCA करने के लिए, BCA का क्या सिलेबस है, BCA करने की क्या ड्यूरेशन रहती है, कोर्स में क्या-क्या पढ़ाया जाता है, इस कोर्स को करके आप क्या-क्या कर सकते हैं फ्यूचर में, आपके लिए क्या करियर ऑप्शंस हैं और BCA के बाद आप क्या कर सकते हैं। अगर आप जॉब करते हैं तो आपकी कितनी सैलरी होगी, BCA के बाद आप और क्या कर सकते हैं। फिर भी अगर और डाउट हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।